रोज़ाना ज्ञानवर्धक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। Namaskar Dosto Jaimatadi. Swagat Hai Aaapka humare channel में। दोस्तों, आपको बता दें कि सभी पूर्णिमाओं में से जो सबसे श्रेष्ठ, फलदायी और शुभ पूर्णिमा मानी जाती है वह होती है ज्येष्ठ माह की पूर्णिमा, जिसे हम सब वट पूर्णिमा या ज्येष्ठ पूर्णिमा भी कहते हैं। और दोस्तों, इस बार ये पूर्णिमा 5 जून को पड़ रही है। दोस्तों, आपको बता दें कि ज्येष्ठ पूर्णिमा की तिथि को सूर्य और चंद्रमा का संगम भी कहा जाता है। बता दें कि इस दिन स्नान और दान से मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है, इसलिए मोक्ष की कामना रखने वाले इसे बहुत ही ज़्यादा शुभ दिन मानते हैं। दोस्तों, इस बार की पूर्णिमा इसलिए भी खास है क्योंकि इस दिन उपछाया चंद्र ग्रहण पड़ रहा है, जो कि दोस्तों अब तक का सबसे लंबा चंद्र ग्रहण कहलाएगा। बता दें कि यह ग्रहण 5 जून की रात सवा ग्यारह बजे शुरू होगा और 6 जून की रात्रि दो बजकर चौंतीस मिनट पर ख़त्म होगा। इस ग्रहण की कुल अवधि 3 घंटे 18 मिनट की होगी। दोस्तों, आपको बता दें कि जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि हम सभी के जीवन में कई सारी दुख, कष्ट और परेशानियां हैं। ऐसे में भगवान की भक्ति करके लोग मोक्ष प्राप्त करना चाहते हैं। और दोस्तों, ऐसा माना गया है कि ज्येष्ठ पूर्णिमा के दिन जो व्यक्ति सच्चे मन से अपने ईश्वर की पूजा आराधना करता है तो उसे इसी जन्म में मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। दोस्तों, यदि आप इस दिन का पूर्ण रूप से लाभ उठाना चाहते हैं तो आप इस दिन सुबह सूर्य उदय से पहले उठें और स्नान करने के बाद भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की सच्चे मन से पूजा और आराधना करें। दोस्तों, अगर आप इस दिन भगवान सत्यनारायण की कथा सुनते हैं या फिर पढ़ते हैं तो आपके जीवन के सभी कष्ट भगवान विष्णु दूर करेंगे और माँ लक्ष्मी जी का भी आपको आशीर्वाद प्राप्त होगा, जिससे आपकी धन संबंधी सभी परेशानियां दूर होंगी। दोस्तों, इसके साथ ही इस दिन शाम के वक्त आप भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी के मंत्र का जाप करें। भगवान विष्णु का प्रिय मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः और माता लक्ष्मी जी का प्रिय मंत्र है ओम श्रीम श्रियै नमः। दोस्तों, इन दोनों मंत्रों का आप बारी-बारी 21 बार जाप जरूर करें। और दोस्तों, इसके साथ ही भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी जी के आगे आप तेल का दीपक भी अवश्य ही जला दें।
और साथ ही में अपने मुख्य द्वार के आगे भी आप दीपक ज़रूर जलाएं। दोस्तों, इसके साथ ही इस दिन दान करना भी अत्यंत शुभ माना जाता है। निर्धन और ज़रूरतमंद व्यक्ति को आप भोजन कराएं और उन्हें यथासंभव दान दें। दोस्तों, आपको बता दें कि यह पूर्णिमा बेहद ही ज़्यादा खास योग में आ रही है। जैसा कि आप जानते हैं कि यह पूर्णिमा शुक्रवार के दिन पड़ रही है और बता दें कि इस दिन शुक्र ग्रह उदय भी हो रही है। शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी जी का दिन होता है और माता लक्ष्मी जी को पूर्णिमा की तिथि सबसे ज़्यादा प्रिय होती है। और इसी के साथ शुक्र ग्रह का इस दिन उदय होना इस दिन को और भी ज़्यादा खास बनाता है, क्योंकि दोस्तों जब भी कोई ग्रह अपनी राशि परिवर्तन करता है या फिर उदय या अस्त होता है तो उसका असर विभिन्न राशियों पर भी होता ही होता है। और दोस्तों, चंद्र ग्रहण के पड़ने से भी इस दिन का महत्व और भी ज़्यादा बढ़ गया है और इसका प्रभाव भी विभिन्न राशियों पर देखने को मिलेगा। दोस्तों, बता दें कि इस दिन से भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की कृपा कुछ राशियों पर होने वाली है और इन राशि वालों के मानो अब भाग्य ही खुलने वाले हैं। तो आखिर ये राशियां कौन सी हैं और इन्हें क्या शुभ फलों की प्राप्ति होगी, आपको ये सब हम आज इस वीडियो में बताएंगे। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक ज़रूर देखें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि ये राशि वाले लोग अब बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली रहने वाले हैं। इन राशि वालों के ऊपर अब भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की कृपा अब से बनी रहने वाली है। बता दें कि आपके परिवार में सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी। आप लोगों के आने वाले दिन आप लोगों के लिए ये पूरा महीना श्रेष्ठ फलकारक रहने वाला है। आप लोगों के साहस पराक्रम में भी वृद्धि देखी जाएगी। आप लोगों को भवन एवं वाहन की प्राप्ति संभव है। लेकिन दोस्तों, आप लोगों को इस बीच अपनों के प्रति संतुलन बनाकर चलना होगा। आप लोगों को इन दिनों में कोई सुखद सरप्राइज मिल सकता है। बस आप लोग जितना हो सके अनावश्यक चर्चा करने से बचें। आने वाले दिनों में आप लोगों की कोई सुखद यात्रा का भी योग बन रहा है। दोस्तों, अब चलिए आपको बताते हैं कि आखिर ये भाग्यशाली राशियां कौन सी हैं। दोस्तों, सबसे पहली राशि है मेष राशि। जी हाँ, आपको बता दें कि इन राशि वालों के ऊपर सबसे पहला असर देखने को मिलेगा। आपको घर परिवार में अपने माता-पिता का सहयोग सबसे अधिक प्राप्त होगा।
कार्यस्थल में मान सम्मान की वृद्धि आपको देखने को मिलेगी। आपके पारिवारिक छोटे मोटे झगड़े खत्म होंगे और अब आप लोगों की किस्मत भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से पलटने वाली है। इन दिनों में आप लोगों के पास धन प्राप्त होने के योग बन रहे हैं और माता लक्ष्मी जी की कृपा से आप लोगों के घर में खुशियाँ ही खुशियाँ अब आने वाली हैं। दोस्तों, अगली राशि है सिंह राशि। बता दें कि आपको करियर में आगे बढ़ने के योग बन रहे हैं। आपका इस दौरान स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। बस आप अपने विचारों को सकारात्मक बनाए रखें। इसके साथ ही साथ कड़ी मेहनत आप करते रहें। धन कमाने के अच्छे मौके आपको आने वाले दिनों में प्राप्त होंगे। दोस्तों, अगली राशि है कन्या राशि। बता दें कि आपके द्वारा लिए गए महत्वपूर्ण निर्णय फायदेमंद साबित हो सकते हैं। आपका कोई पुराना वाद विवाद अब दूर हो सकता है। पार्टनर के साथ अच्छा समय आप व्यतीत कर पाएंगे। अगर कोई संपत्ति का विवाद चल रहा है तो उसमें आपको विजय देखने को मिलेगी और बार-बार किया गया प्रयास आपके लिए आनंददायक रहेगा। आप लोग अपने व्यापार में अच्छा मुनाफा हासिल करेंगे। आप लोगों के जीवन में नई खुशियां दस्तक देने वाली हैं। आपको अपने जीवन में अपार सफलताएं मिलने के योग नजर आ रहे हैं। दोस्तों, बता दें कि अगली राशि है तुला राशि। बता दें कि सफलता प्राप्त करने के लिए आप अपनी शक्ति और कमजोरी का सही दिशा में प्रयोग करें। अपने व्यापार में बिक्री बढ़ाने के लिए नए उत्पाद, नीतियां और योजनाएं आप बनाएं। आप इस दौरान नए व्यवसाय या निजी कार्य की शुरुआत भी कर सकते हैं, जिसमें आपको सफलता अवश्य ही प्राप्त होगी। दोस्तों, बता दें कि अगली राशि है मीन राशि। बता दें कि आने वाले दिनों में मीन राशि वालों के प्रेमी प्रेमिकाओं के संबंध बेहतर होंगे। आपके जीवन का हर एक क्षण सुहाना हो जाएगा। आपके कारोबार में वृद्धि तेजी से बढ़ने के योग बन रही है और आप लोगों को अपार धन के लाभ होंगे। बता दें कि आपका आने वाला समय बहुत ही ज़्यादा शुभ है। आपकी मधुर वाणी से लोग काफ़ी ज़्यादा प्रभावित होंगे। आपके जीवन के सभी प्रकार के दुखों का अंत जल्द ही होने वाला है। दोस्तों, बता दें कि अगली राशि है कुंभ राशि। बता दें कि आने वाले समय में आप लोग अपने शत्रुओं पर हावी रहेंगे। कार्य क्षेत्र में आप लोग प्रगति को हासिल करेंगे। आप अपने लाइफ पार्टनर के साथ बेहतरीन समय को व्यतीत कर पाएंगे। आपके जीवन के सभी दुख दर्द माता लक्ष्मी जी अब समाप्त करेंगी।
आप लोगों को अचानक भारी धन लाभ होने की संभावना नजर आ रही है। परिवार में माता-पिता का सहयोग आपको सबसे अधिक प्राप्त होगा। आपको सफलता के कई सारे मार्ग हासिल होंगे। जो लोग प्रेम प्रसंग में हैं उनको प्रेम प्रसंग के मामलों में सफलता अवश्य ही प्राप्त होगी। आप लोगों का वैवाहिक जीवन सुखद रहेगा। धन संबंधित सभी समस्याएं आपकी अचानक से माता लक्ष्मी जी दूर करेंगी। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि आप कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिख दें और वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य ही कर दें।